नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इंडिया के best YouTube channel online exams taiyari पर। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं सामान्य विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों कितनी संख्या होती है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन है, यानी कि मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या छह सौ उनचालीस होती है। तो दोस्तों सबसे बड़ी मांसपेशी जो कि ग्लूटियस मैक्सिमस है, और दोस्तों ये कूल्हे की मांसपेशी होती है, और दोस्तों सबसे छोटी मांसपेशी जो कि स्टेपिस होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितने प्रतिशत होता है? तो दोस्तों कितने प्रतिशत होता है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का सात प्रतिशत होता है। तो दोस्तों मानव रक्त जो कि तरल संयोजी ऊतक होता है, और दोस्तों मनुष्य का रक्त जो कि क्षारीय होता है, रक्त का पीएच मान जो कि सात पॉइंट चार होता है। दोस्तों एक वयस्क मनुष्य में पाँच से छः लीटर औसतन रक्त होता है, लेकिन दोस्तों स्त्रियों में पुरुषों की तुलना में आधा लीटर रक्त कम होता है। दोस्तों बात करें पीएच की, तो दोस्तों पीएच की फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। दोस्तों पीएच की खोज किसने की थी? इसकी खोज सोरेनसन ने की थी। दोस्तों पीएच किसी भी घोल की अम्लता या क्षारीयता व्यक्त करने के लिए जिस स्केल का प्रयोग किया जाता है उसे पीएच स्केल कहते हैं। और दोस्तों पीएच स्केल जो कि जीरो से चौदह तक होती है, और दोस्तों बीच में होता है सात, यानी कि जीरो से सात तक तो होती है अम्लीय और सात से चौदह तक होती है क्षारीय। लेकिन दोस्तों जो सात होता है वह क्या होता है? उदासीन होता है। और दोस्तों उदासीन कौन होता है? उदासीन शुद्ध जल जो कि उदासीन होता है, इसका पीएच मान सात होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आरबीसी की संख्या किसके द्वारा ज्ञात की जाती है? दोस्तों किसके द्वारा ज्ञात की जाती है आरबीसी की संख्या? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि आरबीसी की संख्या जो कि हीमोसाइटोमीटर के द्वारा ज्ञात की जाती है। दोस्तों आरबीसी को इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं।
आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता। आरबीसी का निर्माण जो कि अस्थि मज्जा में होता है और दोस्तों भ्रूण अवस्था में इसका निर्माण यानी कि आरबीसी का निर्माण प्लीहा या यकृत में होता है। दोस्तों बात करें हीमेटिन की तो हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाले धातु को हीमोटिन कहते हैं। बात करें स्टेथोस्कोप की तो दोस्तों हृदय व फेफड़ों की ध्वनि सुनने में तथा उनके रोगों के लक्षण का पता लगाने में स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों बात करें स्पिग्मोमैनोमीटर की, दोस्तों धमनियों में बहने वाले रक्त का दाब मापने के लिए स्पिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हिपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन किस अंग के द्वारा होता है? तो दोस्तों किस अंग के द्वारा किया जाता है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन है, यानी कि हिपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन जो कि यकृत के द्वारा किया जाता है, यह शरीर में रक्त को जमने से रोकता है। यानी कि दोस्तों हिपेरिन जो कि रक्त को जमने से रोकता है, रक्त का थक्का बनाने में कौन सा प्रोटीन मदद करता है? तो दोस्तों कौन सा प्रोटीन मदद करता है? यह फाइब्रिनोजेन जो, जो कि रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मनुष्य पित्त रस का पीएच मान कितना होता है? तो दोस्तों कितना होता है इसका पीएच मान? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन है, यानी कि मनुष्य पित्त रस का पीएच मान सात पॉइंट सात होता है। तो दोस्तों पित्त रस का स्रावण है जो कि यकृत से होता है और इसका संग्रहण पित्ताशय में होता है। पित्त रस हरे रंग का और क्षारीय होता है और दोस्तों पित्त रस में पिचासी प्रतिशत जल होता है, तीन प्रतिशत अन्य पदार्थ होते हैं और बारह प्रतिशत जो कि पित्त वर्णक पाया जाता है। और दोस्तों पित्तरस का कार्य क्या होता है? इसका कार्य होता है भोजन को क्षारीय बनाना, विटामिन ए का अवशोषण करना व हानिकारक जीवाणु को नष्ट करना होता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय का भार लगभग कितना होता है? तो दोस्तों कितना भार होता है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि मनुष्य के हृदय का भार लगभग तीन सौ ग्राम होता है। तो दोस्तों मनुष्य का हृदय जो कि चार कोष्ठीय होता है, शरीर से हृदय की ओर रक्त शिराओं द्वारा लाया जाता है, जबकि हृदय से शरीर की ओर रक्त धमनियों के द्वारा लाया जाता है। तो दोस्तों धमनियों के अंदर शुद्ध रक्त पाया जाता है, जबकि शिराओं के अंतर्गत जो कि अशुद्ध रक्त पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? तो दोस्तों किसके द्वारा की गई थी? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि पोलियो के टीके की खोज जोन्स ई साल्क के द्वारा की गई थी। तो दोस्तों रोंटेजन रोंटेजन ने एक्सरे की खोज की थी। दोस्तों बात करें क्रिस्टियन बर्नार्ड, तो क्रिस्टियन बर्नार्ड ने कृत्रिम हृदय प्रणाली की खोज की थी। और दोस्तों बात करते हैं डॉक्टर डोनाल्ड रोस ने, तो दोस्तों इसने मलेरिया के जीवाणु की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? दोस्तों कहाँ पर स्थित है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन है, यानी कि राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान जो कि गोवा की राजधानी पणजी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जेट विमान को रॉकेट के समान अधिक ऊंचाई तक क्यों नहीं भेजा जा सकता? तो दोस्तों क्यों नहीं भेजा जा सकता है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि जेट विमान को रॉकेट के समान अधिक ऊंचाई तक नहीं भेजा जाता क्योंकि ऑक्सीजन की कमी के कारण इसे अधिक ऊंचाई तक नहीं भेजा जाता। तो दोस्तों रॉकेट में ईंधन को जलाने के लिए अंदर ही ऑक्सीजन की व्यवस्था होती है, परंतु जेट विमान में ईंधन केरोसिन होता है जिसे जलाने के लिए वायुमंडल से ऑक्सीजन प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सौर सेल का आविष्कार कब किया गया था? तो दोस्तों कब किया गया था? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि सौर सेल का आविष्कार उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया था। तो दोस्तों सौर सेल जो कि सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय बाघ का वैज्ञानिक नाम है। तो दोस्तों क्या है इसका वैज्ञानिक नाम? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि भारतीय बाघ का वैज्ञानिक नाम पेंथेरा टिग्रिस है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास से शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए सेलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेके आता हूँ। अगला क्वेश्चन है, भौतिकी शास्त्र के अतिरिक्त किस अन्य क्षेत्र में मैडम क्यूरी को नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो दोस्तों किस क्षेत्र में दिया गया? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन है, यानी कि भौतिक शास्त्र के अतिरिक्त रसायन शास्त्र में भी मैडम क्यूरी को नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो दोस्तों इन्हें दो बार नोबेल पुरस्कार दिया गया, पहली बार भौतिकी के क्षेत्र में दिया गया और दूसरी बार रसायन के क्षेत्र में इन्हें दिया गया। और दोस्तों मैडम क्यूरी ने रेडियम धातु की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं। दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक होता है क्योंकि पेड़ रात के समय कार्बन डाइऑक्साइड गैस को छोड़ते हैं और ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं। तो दोस्तों दिन में पेड़ पौधे जो कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग करके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन गैस को मुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऊंट अपने कुबड़ का उपयोग किस काम के लिए करता है? तो दोस्तों किस काम के लिए किया जाता है इसका प्रयोग? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि ऊंट अपने कुबड़ का उपयोग वसा संग्रहण के लिए करता है। तो दोस्तों ऊंट एक बार खाने के बाद में वह छः सात रोज तक भूखा रह सकता है या पानी पिए बिना भी रह सकता है। तो दोस्तों ऊंट की पीठ पर 50 किलोग्राम का वजन वाली कुबड़ होती है और दोस्तों ऊंट में सांस लेने की ले धीमी होती है, यानी कि धीरे धीरे वह श्वास लेता है। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः स्त्री की आवाज का तारतम्य होता है। तो दोस्तों कितना होता है इसका तारतम्य? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि सामान्यतः स्त्रियों की आवाज का तारतम्य जो कि पुरुषों की तुलना में अधिक होता है। तो दोस्तों महिलाओं और बच्चों की आवाज का तारतम्य पुरुषों की तुलना में अधिक होता है, इसलिए ही बच्चों और स्त्रियों की आवाज पतली व मधुर होती है। और दोस्तों तारतम्य आवृत्ति पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शार्क मछली में कितनी हड्डियां होती है? तो दोस्तों कितनी हड्डियां पाई जाती है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि शार्क मछली में जीरो हड्डियां होती है। तो दोस्तों शार्क मछली का कंकाल तंत्र उपास्थि यानी कि कार्टिलेज का बना होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से नेको संस्था संबंधित है। तो दोस्तों किससे संबंधित है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन है, यानी कि नेको संस्था का संबंध जो कि एड्स से है। तो दोस्तों एड्स की फुल फॉर्म होती है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। और दोस्तों एड्स जो कि एचआईवी वायरस से होने वाला रोग है। और दोस्तों एड्स का परीक्षण एलिसा टेस्ट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव रक्त में अल्कोहल की कितनी प्रतिशत मात्रा मृत्यु का कारण होती है? तो दोस्तों कितने प्रतिशत मात्रा मृत्यु का कारण होती है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि मानव के रक्त में एल्कोहल की पाँच प्रतिशत मात्रा मृत्यु का कारण हो सकती है। तो दोस्तों जीरो पॉइंट दस प्रतिशत यानी कि दोस्तों जीरो पॉइंट दस प्रतिशत का मतलब है रक्त के प्रति हजार एम एल भाग में एक एम एल अल्कोहल की उपस्थिति। तो दोस्तों अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन मिल सके और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो प्रोवाइड करने का प्रयास कर सकूं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जीव में पित्ताशय नहीं पाए जाते? दोस्तों किस जीव में पित्ताशय नहीं पाया जाता है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि ऊंट में पित्ताशय नहीं पाया जाता। तो दोस्तों जिन पशुओं में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उनमें पित्ताशय होता है, लेकिन अपवाद है घोड़ा, चूहा और ऊंट, यानी कि अपवाद के रूप में है घोड़ा, चूहा, ऊंट, क्योंकि इनमें रीढ़ की हड्डी भी पाई जाती है और पित्ताशय भी नहीं पाया जाता। और दोस्तों जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती है उनमें पित्ताशय भी नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन और आज का अंतिम क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन गाय की उच्च दूध उत्पादन प्रजाति है? तो दोस्तों कौन सी प्रजाति है? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि होलिस्टीन गाय की उच्च दूध उत्पादन प्रजाति है। तो दोस्तों यह नीदरलैंड में ज़्यादा पाई जाती है और दोस्तों इनका रंग सफ़ेद या काला होता है। तो दोस्तों ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट सामान्य विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। और दोस्तों अभी तक किसी दोस्त ने हमें फॉलो नहीं किया तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर करें, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।